durg में पुरानी रंजिश के चलते युवक के साथ हुई चाकूबाजी की घटना में युवक की इलाज के दौरान मौत हो गई। इस मामले में दुर्ग पुलिस ने तीन नाबालिग सहित कुल आठ आरोपियों को गिरफ्तार किया है। दुर्ग शहर में पिछले दिनों युवक के साथ हुई मारपीट और गंभीर रूप से घायल आकाश शर्मा को अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां से उसे शंकराचार्य मेडिकल कॉलेज अस्पताल में रेफर किया गया। इलाज के दौरान युवक की मौत हो गई। इस मामले में पुलिस ने तीन नाबालिग सहित कुल आठ आरोपियों को गिरफ्तार किया है। गौरतलब है कि 18 अगस्त को पुलिस को सूचना मिली थी कि ललित जैन के घर के चौखट के पास शिक्षक नगर दुर्ग में सत्तू मरकाम उर्फ सत्यवीर एवं अन्य के द्वारा एक राय होकर आकाश शर्मा पर जानलेवा हमला किया गया था, जिसके बाद Shri Shankaracharya medical college Junwani refer किया गया, जहां इलाज के दौरान आकाश शर्मा की मौत भी हो गई थी। इसके बाद दुर्ग पुलिस ने टीम बनाकर आरोपियों को गिरफ्तार किया। इस मामले में पुलिस ने सत्यवीर उर्फ सत्तू मरकाम, मयंक कटारे, मुकेश यादव, अभिषेक मरकाम और युवराज सोनवानी सहित तीन नाबालिग को गिरफ्तार किया, जहां सभी आरोपियों के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत कार्रवाई की गई। इस दौरान इस कार्रवाई में कोतवाली थाना निरीक्षक विजय यादव, आरक्षक अलाउद्दीन शेख, सुरेश कुमार, आबिद खान की सराहनीय भूमिका रही। इस संबंध में दुर्ग सीएसपी ने मीडिया के समक्ष प्रतिक्रिया दी।
ये घटना अठारह अगस्त के शाम की घटना है। इसमें एक आकाश शर्मा नामक व्यक्ति पे कुछ लोगों द्वारा मिलकर हमला किया गया और उसी हमले के फर्दर उसमें उस व्यक्ति की मृत्यु हो गई और इसमें हमने आठ लोगों पर कार्रवाई की है। उसमें से पाँच लोग बालिग हैं, उनको गिरफ्तार किया गया है और बाकी तीन लोगों को जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के तहत विधिवत कार्रवाई की जा रही है। उनका आपसी विवाद है, उनके पुरानी भी, पहले भी उनके बीच में लड़ाई झगड़ा हुआ था, इस तरह की हमारे पास report है और वही आपसी पुराने विवाद को चलते हुए नया विवाद रहा है। हाँ, मृतक के भी पुराने आपराधिक रिपोर्ट्स हैं। ये इसमें मतलब बीएनएस के तहत, भारतीय न्याय संहिता के तहत तो इसमें कई धारा जोड़ी गई हैं, जिसमें धारा 103, 190, 191 2, 191 3 जो बलवा से रिलेटेड धाराएं हैं और 25, 37, 27 आर्म्स एक्ट की धाराएं भी जोड़ी गई हैं।
ACN news के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की report.